जहाँ की मिट्टी के कण कण में, जहाँ की मिट्टी के कण कण में लक्ष्मी करती बास है। अपना Begusarai कुछ खास है, अपना Begusarai कुछ खास है, अपना Begusarai कुछ खास है, अपना बे।
पॉलिटिक्स कितना Begusarai को खास बनाती है, इस पर तो चर्चा करेंगे। तालियों के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। इस भरी गर्मी में, भरी दोपहरी में सब इंतजार कर रहे हैं अपनी आवाज aaj tak के जरिए। लेकिन आप दिनकर जी के गांव से आए हैं, उनके घर से आए हैं, हाँ? तो क्या नाम है आपका और क्या सुनाइएगा?
अमन राज। कविता।
सुनाइए।
बरसों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम साधु पदाम पत्थर पांडव आए कुछ और निगर सौभाग्य देना सब सोता है देखे आगे क्या होता। मैत्री की राह बताने को सबको समाज पर को दुर्योधन को समझाने को ध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए पांडवों का संदेशा लाए। दुनिया अगर तो, तो केवल इसमें भी यदि कोई बाधा हो तो दे दो केवल पांच रखो अपनी धरती तमाम हम वही खुशी से खाएं परिजन पैसे न उठाएंगे। दुर्योधन को समझा को भीषण विध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुरा पांडवों का संदेशा लाए। दुनिया अगर तो आधा दो केवल इसमें भी यदि आधा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धरती तमाम हम वही खुशी से खाएंगे परिजन पे हसीना उठाएंगे। दुर्योधन वह भी दे न सका आशीष समाज ले न सका उल्टे हरि को बांधने चला जो साध साध साधने चला। जब नाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया अपना स्वरूप विस्तार डगमग डगमग दिग्गज डोले भगवान कुपित होकर बोले जंजीर बढ़ाकर साध मुझे हाँ हाँ दुर्योधन बाध मुझे या देख गगन मुझ में लय है या देख पवन मुझ में है मुझ में विलीन संसार सकल मुझ में लय है झंकार सकल अमित फूलता
गजब गजब। जब विनाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। पॉलिटिक्स में आजकल बहुत चर्चा हो रही है। कितने दिन में याद किए?
एक दिन में।
एक दिन में पूरा कंठस्थ एकदम?
यस।
एकदम मतलब टाइम नहीं लगता, एकदम धड़ाधड़ बोलते हो, हाँ?
हम्म।
बीच में सांस लेते हो?
नो।
मुस्कुरा दो, हंस दो। तो जबरदस्त तालियों के साथ बच्चे का अभिनंदन भाई। अब चुनावों पर हम लोग चर्चा करते हैं, क्या सोच रहे हैं आप, क्या करते हैं और क्या मुद्दे हैं आप लोग?
बहुत सा विकास का कार्य हुआ है। अब अपने अपने सोचने सोचने की नजरिया है, जिस जिस नजरिए से सोचेगा वही नजर आएगा। इतने सारे कार्य हुए हैं और गिरिराज दा जो है यहाँ इतने पॉपुलर हैं कि हर वक्त अवेलेबल रहते हैं यहाँ की जनता के बीच में, सुख में दुख में, और जो भी यहाँ डेवलपमेंट बिल्कुल बिल्कुल यहाँ जो है समझ देते हैं।
आते जाते हैं गिरिराज?
और जितना भी यहाँ डेवलपमेंट का कार्य हुआ है, फ्लाईओवर हो से लेकर रेलवे में जो भी कार्य हुआ है वो सारा इनके प्रयास से हुआ है।
बिल्कुल मैं सहमत हूँ। हमारे जो अभी वर्तमान सांसद हैं उनसे हम सभी बहुत खुश हैं और इन पाँच सालों में कोई भी महीना ऐसा नहीं होगा जिस महीना वो यहाँ आकर के अपने क्षेत्र में भ्रमण नहीं किए हैं। और जहाँ तक केंद्रीय विश्वविद्यालय और अन्य जो मांगे हैं वो भी चल रहा है, लेकिन बेगूसराय में अच्छा विकास हुआ है। और।
कुछ और लोगों से बातचीत करते हैं इधर पीछे आके। आप लोग क्या सोच रहे हैं चुनाव को लेकर?
चूंकि मैं छोटा सा कलमकार हूँ दिनकर जी की माटी से, तो मैं ऐसी बात बिल्कुल, तो मैं तो समूह के हित में बात करूंगा ना।
वाह वाह, बहुत अच्छा।
तो मेरा कहना है कि पहले मैं चुनाव के संबंध में कि लोकतंत्र के महापर्व का दिल से सम्मान करेंगे हम, लोकतंत्र के महापर्व का दिल से सम्मान करेंगे हम, भीषण गर्मी हो आंधी हो फिर भी मतदान करेंगे हम, फिर भी मतदान करेंगे हम।
वाह वाह वाह, ताली।
हम मतदान के लिए यहाँ आए हैं, सबों को प्रेरणा देने के लिए, हम सबों का हैं।
हम लोग भी इसीलिए धूप में घूम रहे हैं कि सबको प्रेरणा मिले। वोट जो है वो आपकी आइडेंटिटी है, वोट ही से आपकी जो नागरिकता है उसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। क्या सोच रहे हैं चुनाव?
चुनाव हमारे जो सांसद हैं माननीय गिरिराज सिंह, उन्होंने जो राष्ट्रीय हित के मुद्दे पे ये सरकार bjp ने काम किया है, चाहे वो जो विवादित राम मंदिर मुद्दा हो, कश्मीर का मुद्दा हो, जिस तरह से उन्होंने शांतिपूर्वक हमारी सरकार मोदी सरकार ने हल किया है, हम सबका साथ सबका विकास सबके विश्वास में उन्हें मतदान करें।
आप क्या सोच रहे हैं?
मोदी जी तो बहुत अच्छा काम करते हैं और मैं मोदी जी को ही वोट दूंगी और बहुत सारा विकास भी किए हैं, जैसे कश्मीर का मामला हो, राम जन्मभूमि का हो या हमारे देश।
कितने लोगों को यहाँ पर लगता है कि 370 एक मुद्दा है जिसकी वजह से वो वोट देंगे, जम्मू कश्मीर से 370 का हटना। कितने लोगों को इन्होंने, चूंकि इन्होंने ये मुद्दे गिनाए इसलिए, राम मंदिर कितने लोगों को लगता है कि राम मंदिर बना है इसलिए वोट देंगे?
देखिए, विकास एक विकास एक सतत निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, एक दिन में समाप्त होने वाली चीज नहीं है। जो हमारा डिमांड था, जो यहाँ के लोग चाहते थे, मैंने अपने जीवन काल में इतना विकास होते हुए किसी संसदीय क्षेत्र में आज तक नहीं देखा है। मेरे पिताजी आए पांच वर्षों के बाद बेगूसराय, वो खो गए, अस्सी साल एट्टी नाइन ईयर्स के हैं, खो गए कि बेगूसराय अब कहाँ है। बेगूसराय तो बिल्कुल बदल चुका है। इसमें गिरिराज बाबू का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है और विकास निरंतर एक चलने वाली प्रक्रिया है और आगे जो हम लोग का दिनकर यूनिवर्सिटी जो डिमांड है वो निश्चित रूप से अगले कार्यकाल में पूरा होगा।
ठीक है, चलिए इधर से कुछ लोगों के पास चल, थोड़ा सा चेहरा आगे कर लीजिए तो गैप कर लेंगे आप लोग तो मेरे लिए चलना आसान होगा। आप बताइए आप
मेरा वोट नरेंद्र मोदी के नाम।
क्यों,
उन्होंने विकास किया है पूरे देश।
क्या विकास किया है?
370 हटा और देश में विकास की लहर दौड़ रही है और जहाँ तक रोजगार की बात है उस पर भी ध्यान दिया है उन्होंने। आगे उम्मीद है आगे और अच्छा होगा।
कई लोग ये कहते हैं कि बिहार में लोग अक्सर जाति देखकर वोट करते हैं। अभी भूमिहारों का गढ़ है, यहाँ चार लाख भूमिहार है तो ढाई लाख वो है तो सत्तर हजार वो है। ईमानदारी से बताइएगा, कितने लोग जात देखकर वोट डालने जाते हैं? कोई बताएगा थोड़ी इसमें? जो जो हंस रहा है मतलब उस पर शक करना चाहिए। हैं? जा, जात देखकर जात देखकर लोग वोट करता है कि नहीं करता है? पक्का?
बदल गया बदल गया जी बिल्कुल बदल गया।
बदल गया है।
बस बेगूसराय देख रहा है one man show Narendra Modi. ठीक है ना?
क्यों?
अरे क्या नहीं जी ट्वेंटी का जो हमारे देश में जो ये हुआ आप मुझे बताइए हमारा विश्व में सम्मान बढ़ा या नहीं बढ़ा है? 370 हम भारत के नागरिक हैं यहाँ दो संविधान ये कैसे चलेगा? तो हर चीज में सुधार दस साल में इतना अच्छा काम हो रहा है फिर क्या कहें?
नरेंद्र मोदी तो बहुत अच्छे काम कर रहे हैं लेकिन एजुकेशन और रोजगार का बहुत ही इंडिया में दिक्कत होने जा रही है। हमारे विद्यार्थी लोग बीटेक करके एमटेक करके बेरोजगार हो रहे हैं। इस पर उनको ध्यान देनी चाहिए।
पीएम को ध्यान देना चाहिए, लेकिन भरोसा किस पे होता है?
जी जी। भरोसा किसी पर नहीं है।
किसी पे नहीं।
नहीं जो काम करेगा हम लोग उसी पर ये करेंगे।
ठीक है, आप बताइए आपको क्या लगता
नरेंद्र मोदी वन से मतलब सो है और उसके जैसा कोई प्रधानमंत्री है ही नहीं और नहीं होगा अभी। और जो भी voting हो रहा है सब नरेंद्र मोदी के नाम पे हो रहा है। 370 चाहे हो, चाहे जम्मू कश्मीर का मैटर हो, चाहे जहां का भी मैटर हो। हालांकि कैंडिडेट चुनने में वो दिक्कत हो रही है, जो कि कैंडिडेट वाकई में बेगूसराय के जो कैंडिडेट है वो सही नहीं है। हाँ सॉरी, बेगूसराय जो कैंडिडेट अभी है nda से वो सही नहीं है, विकास की ओर बिल्कुल ध्यान नहीं दिए हैं।
है? गिरिराज जी, लेकिन आप मोदी के घोर प्रशंसक।
जी बिल्कुल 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 हाँ, मोदी जिनको टिकट दे देंगे हम उनको वोट दे देंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आदमी के साथ एक मजबूरी है अभी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बस लोग उनको सपोर्ट करता है, भारत का निवासी उनको सपोर्ट करता है, बस ये।
तो एक अजीब ही प्रक्रिया मैं देश में देख रही हूँ। वह सब है, लोकल कैंडिडेट से खुश नहीं है, नाराज है, काम नहीं हुआ है, लेकिन मोदी को मजबूरी बता रहे हैं कि वोट उनको मतलब देना ही पड़ेगा, है
हाँ देना ही पड़ेगा, एक मजबूरी है, मोदी को वोट देना ही पड़ेगा।
मोदी राष्ट्रवाद,
क्या
विपक्ष में कोई नेता ही नहीं है, हाँ इस वजह से कुछ है ही नहीं विपक्ष।
इस वजह से?
मोदी राष्ट्रवाद और विकास देश में बहुत किए हैं और गिरिराज बाबू भी काम किए हैं, फर्टिलाइजर रिफाइनरी बहुत सारा विस्तार किए हैं।
रो, road four lane six lane सब बन ही रहा है। गिरिराज बाबू क्या नहीं किए हैं बेगूसराय में? बहुत कम किए हैं, सब कम किए हैं। अब घर घर जाके काम करना तो मुश्किल है, काम सार्वजनिक काम बहुत किए हैं।
देश लेवल पर देखा जाए तो मोदी जी बेस्ट।
राहुल जी आदमी नहीं है।
अपनी सोच, अरे अपनी सोच है, मेरी अपनी सोच है। कोई एक्सपीरियंस नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं। जिस आदमी को बोलने का जो अपने मोदी जी, मेरी अपनी सोच है।
का डांट रहे हैं आपको? राहुल गांधी पसंद है तो पसंद करिए उनको, मोदी जी पसंद है तो पसंद होने दीजिए।
मैम बात नहीं है, पसंद तो है ही मोदी जी, ये क्या कहते हैं राहुल गांधी।
तो कहाँ पसंद इनको नहीं पसंद है?
हमको तो मोदी जी पसंद है।
बताइए।
इनको नहीं पसंद होंगे ना, इनको पसंद कैसे होंगे? क्योंकि देश देश की व्यवस्था में गांधी परिवार का ऐसा कोई कार्य ही नहीं है जो नहीं हुआ है।
क्या
गांधी जी का देन ऐसा कुछ है ही नहीं जो नहीं है। हर चीज तो गांधी का देन है, गांधी परिवार का देन है। ऐसा क्या है जो गांधी परिवार का देन नहीं है?
चलिए गाने के साथ अंत करते हैं।
को दूर रखें जाति धर्म और भाषा प्रांत से, कुछ पल मन को दूर रखें। सही बटन पर हाथ दबाएं, सही बटन पर हाथ दबाएं, ऐसा हम सब ध्यान करें। चलो मतदान करें।
क्या बात है, चलिए मतदान करें, क्योंकि पहले दो फेजेस में उदासीनता देखी गई है, इसीलिए अगर आपके इलाके में voting हो रही है जरूर अपना वोट डालें।